Hello friends, welcome back to study portal. Study portal में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज की ये वीडियो है सीटेट के बारे में। तो सीटेट आपका 5 जुलाई को ही होगा, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि सीटेट ने अपने जो लास्ट ईयर के एग्जाम पेपर्स हैं वो भी अपनी वेबसाइट पर रिलीज कर दिए हैं। अगर अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो मैं आपको बता दूंगी आपको कैसे साइट्स पे से जाकर चेक करने हैं, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। और प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के जो पेपर हैं उस पे आप देखकर अपनी तैयारी उसके अकॉर्डिंग तैयारी कर सकते हैं। तो तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए किया गया है अपलोड ये एग्जाम पेपर, आप जाके देख सकें। और जिले में दो जोन में बांटकर बनाए जाएंगे परीक्षा केंद्र। तो देखेंगे क्या पूरी खबर है। तो ये पूरी खबर थी। यहाँ पर हम देखते हैं कि 5 जुलाई को जो आयोजित हो रही है सीटेट, यानी कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा, इसको लेकर सीबीएसई बोर्ड ने पिछले साल की परीक्षा के पेपर भी जारी किए हैं। सीबीएसई की ओर से सीटेट का आयोजन 5 जुलाई को ही होगा। तो बोर्ड ने अभ्यर्थी को अभ्यर्थी के लिए परीक्षा की तैयारी के मद्देनजर पिछले सालों के पेपर भी जारी किए हैं। अभ्यर्थी सीबीएसई सीटीईटी की वेबसाइट पर जाकर पिछले वर्षों के पेपर डाउनलोड कर सकते हैं और पिछले सालों के पेपर से अभ्यर्थी परीक्षा के पैटर्न को समझ सकते हैं। इससे वे समझ जाएंगे कि इस परीक्षा में किस तरीके के सवाल आते हैं। और जिले में सीटेट के लिए बनाए गए जो सिटी कोऑर्डिनेटर के ए के दत्ता ने बताया कि अभी एडमिट कार्ड जारी नहीं हुए हैं। एडमिट कार्ड जो बोला गया था जब नोटिस आया था कि सेकंड या थर्ड वीक में हो जाएंगे, लेकिन अभी तक कोई भी एडमिट कार्ड अभी जारी नहीं हुआ है। जैसे ही एडमिट कार्ड जारी होंगे उसकी नोटिफिकेशन भी आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। तो जो लोग नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। ए के दत्ता ने बताया कि इस बार जिले में दो जोन में बांटकर परीक्षा केंद्र बनाया गया है। तो कोरोना वायरस की वजह से पैदा हुई स्थिति को देखते हुए सीटेट का आयोजन भी सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करते हुए ही होगा। मास्क का आपको प्रयोग करना है, सोशल डिस्टेंसिंग का आपको ध्यान रखना है। सीटेट में जो पहला पेपर होता है वो होता है आपको 150 नंबर का। 150 नंबर के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसमें आपकी सबसे ज्यादा पोर्शन रहता है पेडागोजी का, सीडीपी आपकी आती है, फिर आपकी लैंग्वेज 1 जिसमें आपका 15 नंबर का सब्जेक्ट प्लस 15 नंबर की आपकी पेडागोजी होती है। लैंग्वेज 2 में भी आपका 15 नंबर का पेपर प्लस 15 नंबर का आपका सब्जेक्ट और 15 नंबर की आपकी पेडागोजी होती है। मैथ भी सेम तरीके से डिवाइड होता है, 15 नंबर का मैथ का जो क्वेश्चन है वो और 15 नंबर की आपकी पेडागोजी होती है। ईवीएस में भी आपका इसी तरीके से होता है। तो ये 30-30 नंबर का आपका पोर्शन होता है जिसमें लगभग 15-15 नंबर का हाफ हाफ पोर्शन आपका पेडागोजी का होता है और सीडीपी तो आपकी होती ही है। तो अगर आप सीटेट के एग्जाम को तैयारी कर रहे हैं और सीटेट के एग्जाम को आप क्लियर करना चाहते हैं तो उसके लिए पेडागोजी सबसे मेन इंपॉर्टेंट है जो आपको आनी चाहिए। पेडागोजी के क्वेश्चंस आपको आने चाहिए। जितने देखने में आसान लगते हैं कई बार उतने आसान होते नहीं हैं।
तो वो चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अगर आपके पास अभी तक आपने सीडीपी की यानी कि पेडागोजी की अगर आपने अभी तक तैयारी नहीं की है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां पर जाकर आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पर आपको हिंदी, इंग्लिश, एसएसटी, मैथ, ईवीएस या चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी हिंदी और इंग्लिश मीडियम में वहां पर आपको मिल जाएगी। सेवा पुस्तिका वापस करने की मांग, तो शिक्षक संघर्ष समन्वय समिति कटरा के संयोजक जगन्नाथ महतो ने नियोजित शिक्षकों की सेवा पुस्तिका वापस करने की मांग की है। इस बात पर उन्होंने बीईओ का आवेदन किया है। सेवा पुस्तिका वापस नहीं करने पर बीआरसी पर धरना प्रदर्शन करने की चेतावनी दी है और आवेदन में कहा गया है कि सेवा निर्धारण के लिए एक साल पहले शिक्षकों की सेवा पुस्तिका ली गई थी, तो ये आपके लिए इतना जरूरी नहीं है। आप ये बात ध्यान रखें कि सीटेट की एग्जाम पैटर्न आपका क्या होता है, सीटेट में आपके एग्जाम पैटर्न में कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, क्या सिलेबस आपका रहता है, क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा पेपर वन और पेपर टू का, पेपर वन कौन देता है, पेपर टू कौन देता है, नेगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं होती है, इस तरीके के तमाम क्वेश्चंस हैं जो आपको चैनल पर मिल जाएंगे। वीडियो आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हैं। तभी मैं आपको बता देती हूँ कि आपको कैसे सीटेट की वेबसाइट पर प्रीवियस ईयर के एग्जाम पेपर को चेक करना है। यह है सीटेट की वेबसाइट। सीटेट की वेबसाइट पर आप जाएंगे C T E T dot N I C dot in, यहाँ पर आप देखेंगे इंपॉर्टेंट लिंक्स। तो यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दिसंबर 2018, जुलाई 2019 और दिसंबर 2019, ये सारे आपको पेपर यहाँ पर मिल जाएंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको पेपर वन, पेपर टू दोनों ही मिल जाएंगे, अलग-अलग लैंग्वेज में है। अगर आपकी लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश है तो पेपर वन मेन पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपका ये पूरा का पूरा पेपर जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेपर वन यहाँ पर भी दिखाया गया है, सिलेबस आपका क्या होता है, black ball point, blue point, ball point से आपको यूज करना है, ढाई घंटे का एग्जाम होता है। तो ये इंस्ट्रक्शंस आप यहाँ पर आराम से पढ़ सकते हैं और ये क्वेश्चंस हैं जो आप देख सकते हैं। इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशन कहाँ मिलेंगे, इन क्वेश्चंस का सॉल्यूशन भी आपको चैनल पर मिल जाएंगे। हमने चैनल पर वीडियो डाली हुई है जिसमें सारे के सारे क्वेश्चंस को डिस्कस किया गया है, तो आप चैनल पर वो जाके चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में तो इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे नई अपडेट के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.